हेल्लो दोस्तो अगर आप अपने मोबाईल android की मदद से कोई video editing या फिर screen recording करना चाहते हो ये इसी की मदद से पको विडियो बनाना चाहते हो या फिर कोई educator बनना चाहते हो तो यहां पर हमारे पास दो application से AZ Screen Recorder और X Recorder ठीक है दोनों ही आपकी मोबाइल की screen को record करेंगे ठीक है यहाँ पर हम AZ screen recorder देखेंगे X recorder उसी की तरह है काम करता है यहाँ पर options देख लेते हैं WiFi transfer इसकी मदद से आप directly अपने computer में एक link की मदद से जो भी डेटा आपने रेकोर्ड किया है वो ट्रांसफर कर सकते हो विथाउट एनी मॉंबाइल डेटा चार्जिस कि क्या या तरौ को यहां पर वीडियो उप्षिन और लहां रखना है नहीं उस秤 आहाई। पे फ्रेमरेट ओटो और एंटेशन ओटो लेंस के पोट्राइट टैमलेप्स चेंज करना है यह टाइम लेप्स यानी वीडियो की स्पीड को अगर घटाना बडाना वो तो उसके लिए ठीक है टाइमलेप्स आपको पताई होगा रेकोर्ड ओडियो आपको ओडियो चाहे माइक्रोफोन या इंटर्नल जैसे अभी माइक्रोफोन की अधर से रेकोडिंग हो रहा है ठीक है आउट्पूट डिरेक्टरी आपके डेटा स्टोरेज की जितनी जग होगी उतने टाइप का आपको यहां पर टाइमिंग दिखायागा कि 14 घंटे तक आप रेकोड कर सक सकते हो ठीक है ग्रीन स्क्रीन पर अगर रेकोडिंग कर रहे हो कोई दिख्कतार यह तो फिक्स करेगा फिर यह जो बटन दिख रहा है अगर इसको हाइड करवाना है तो इसका भी ऑप्शन्स यहां पर दिया है ठीक है फिर काउंट डाउन 321 जो शुरुवात में होगा उस पती है मेरा फोटो ठीक है अर आपको यह दिखाना आई आपको अगहर कोई वीडियो रेकोर्डिंग होरी उसके साथ अपना फेश भी दिखाना है तो उसके बास स्क्रीन शॉट यानि के लिए अगर त्छिन पर हम वीडियो जब रेकोर्डिंग कर रहे तभी इसी के साथ स्क्रीन पर जो उसको स्क्रीन को रेकोर्ड करना है तो डायरेक्टली स्क्रीन शूट ठीक है ब्रश अगर साथ में अगर को यावश्च चिकता होई कि आपको कुछ लिक्ट के बताना है तो यह ठीक है यहां से ड यह रहा साइज पेन की साइज घटानी बटानी है तो उसके लिए यह बेक जाने के लिए डिलेट और बंद ठीक है टेक्स्ट एंड लोगो टेक्स्ट यानी वीडियो चल रहा है उसी कि दोरान आपको कुछ दिखाना है जैसे कि यह ने की गाहीं कि तो उसकी मदद से आप यहां पर स्क्रीन पर फ्लेश करवा सकते हो फिर योगो दिखाना है जैसे यहां पर आपको यह स्टार दिखाई दे रहा है ठीक है उसको बंद करना है बेजिक चीज़े है फिर फोटो जो भी हमने स्क्रिंशूट लिया उसको यहां से एडिट भी कर सकते हो आप कि टेक्स डालना है या फिर क्रॉप करना है दूसरा मज़ उसके बड़ डालना है पैन से कुछ लिखना आए या फिर आगा तो ब्लर करवाने कुछ चीज़े को के सकतते हो तो हैँ फिर है वीडियो अगर यह वीडियो एडियी ओ फिक है अपने रेकॉड कर लिया उसके बाद आको इसको एडिट भी करवाना पड़ेगा तो यहां से आप edit कर सकते हो ठीक है क्ट्रीम करना है मीडल में से कुछ निकालना है वीडियो को जीफ बनाना है यानि कि repeated mode पर चलाना है या फिर कोई frame screen पर जो चल रहा है उसको बाहर निकालना है तो यह क्रॉप कर दिया घ्र फिर बेग्राउंट पीछ ही है बेग्राउंड चेंज कर ना है यह सकते हैं ठीक है रोटेट करना है फिर एडिट करना है ओडियो दूसरा डालना इसमें तो ऑनलाइन ओप्षिन्स भी है आपकी डिवाइस में चोंवैलेबल हो कर सकते हो पिर एचस्ट भी कर सकते हो गटाना बटाना ठीक है टेक्स्सड डालना है तो वह भी कर सकते हो पीछ में ज़स्ट यहां से आपको options मिलेगाई stickers stickers डालना है photo डालना है सब जो यहां पर अवेलेबल है फिर merge 2-3 वीडियो आपको combine करने तो भी आपको option मिलेगा यहाँ पर compress करके आप वीडियो की size को घड़ा भी सकते हो यानि कभी कबार आपके पाश डेटे की कमी हो तो आप उसको share करने में आपको easily यह आपको एब मदद करेगा ठीक है यह basic है editing photo settings similarly यह x recorder है उसमें भी यही same options है तभी photo video ठीक है फिर editing edit photo merge video and photo इसमें थोड़े ज्यादा options हुआ है वह ताविक पाकि यहाँ पर भी आपको screenshot camera brush वह सबाब मिल जाएंगे और एक चीज आपको as a screen recorder में directly live जाने का मुखा भी मिलेगा ठीक है जैसे यह screen अगर में बंद करूगा तो उसके बाद आपको यहाँ क्लिक करोगे तो नीचे live का options भी आएगा तो आप facebook या youtube में directly जो भी screen पर दिख रहे हो और direct live हो सकते हो मेरा कहना का मतलब इतना यह है अगर आपके पास कुछ p content हो जो आप पता सकते हो दुनिया को तो अब जस्ट record करे फोटो आपके पास होगा slideshow की मदद से उसको दिखाए है screen के उपर ठीक है या फिर directly facecam करके record करके उसको directly share कीजिए या फिर pdf में हो ppt में हो just जो भी हो यहाँ पर mobile में open करके just उसको explain करें उसको वीडियो को upload करें बहुत easy है एक बाद try जरूर कीजिए ठीक है